ये टेंडर आईडी है, जैसे कि सर ने दिया, पेमेंट मोड ऑफलाइन है, तो हम इसमें से किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। इसमें टेंडर कैसा बनाना पड़ेगा, एक टेंडर फीस और ईएमडी का अलग से बनाना पड़ेगा, और बाकी का जो है मुझे पीडीएफ में जो भी टेंडर बोलेगा उसका एक पीडीएफ फॉर्मेट में मुझे टेंडर बनाना पड़ेगा। मतलब इस टेंडर को भरने के लिए दो डॉक्यूमेंट्स बनाना पड़ेगा, एक जो हम टेंडर फीस और ईएमडी भरेंगे उसका रिसिप्ट का कॉपी, और दूसरा टेक्निकल बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उनका एक पीडीएफ फाइल, ऐसे दो बनाना पड़ेगा। बीओक्यू एक्सेल में है, ये तो अपने को पता चल गया, ये जो एक्सेल का फाइल है यही अपलोड होगा। तो मुझे टोटल टेंडर भरने के लिए तीन डॉक्यूमेंट्स बनाना पड़ेगा, एक बीओक्यू जो है वही अपलोड करेंगे, एक टेंडर फीस और ईएमडी जो जिस भी फॉर्मेट में देंगे मैं दस हजार प्लस टू नाइन्टी फाइव, इसका पीडीएफ फाइल, चाहे डीडी बनाएंगे तो दो डीडी का फोटो वगैरह डाल के मुझे देना पड़ेगा, और बाकी जो डॉक्यूमेंट्स बोला है उसका एक पीडीएफ। अब ये टेंडर नोटिस है और ये टेंडर डॉक्यूमेंट्स है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो यहाँ पता चलेगा।
सर थोड़ा धीरे धीरे बोलिएगा ना, स्पीड थोड़ा ज्यादा हो।
ऑलरेडी सर ये बता दिया हूँ इसलिए फास्ट बता रहा हूँ, क्योंकि टेंडर आप लोगों को मैंने दो तीन पढ़ के सुना दिया है। ये है उस दिन वाला ही टेंडर है या अलग है? ये हम लोग उस दिन पढ़ के आपको बताया था ना सर, कल ही।
अलग ये दूसरा है।
अच्छा, तो सेम है, इसमें कुछ अलग तो नहीं दिख रहा, उसी का शायद पार्ट है ये। इसमें बहुत सारे टेंडर था, उसमें से आपने एक टेंडर और दे दिया, तो ये डॉक्यूमेंट्स का पार्ट है।
नहीं नहीं, वो अलग डिवीजन का था, ये अर- अररिया का है।
नहीं, तो डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ से निकालेंगे, जो जो डॉक्यूमेंट जैसे बोला था उसके हिसाब से, और बाकी का एक पीडीएफ ले लो। और यहाँ है जिप फाइल। अब ये जिप फाइल को, ये जिप फाइल को हम लोग क्या करते हैं, पहले एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक्सट्रैक्ट इसलिए करते हैं ताकि बीओक्यू को मैं अलग कर पाऊं। इसको करेंगे सो ऑल, इसको extract, right click, show more options, extract file, okay. 198173, देखो कहाँ है 198173, वर्क, वर्क नहीं है, एक्सट्रैक्ट नहीं हुआ क्या? So more options, extract file, okay, ये तो बोल रहा है हो गया, दिखा नहीं रहा। Work one nine eight one nine, one nine eight one seven three, one nine eight one seven three नहीं दिखा रहा। एक बार डाउनलोड फिर से जाता हूं मैं।
Down
सर ये मेरे स्क्रीन पे ब्लैक कलर का रिबन आ रहा है।
work one nine eight one seven three अरे वो आ गया। ये फ़ाइल को मैं निकाल लेता हूँ यहाँ से, है ना? कॉपी कर लिया और इसको मैं अभी पेस्ट कर देता हूँ। कहीं पर भी डाल देता हूँ। एक ये फ़ाइल है मेरा, इसके अंदर डाल देते हैं। पेस्ट। रिफ्रेश का जगह नहीं है इसमें। ठीक है, ये हो गया, ये है पीडीएफ फ़ाइल जिसमें डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन दिया हुआ रहेगा। एक तो टेंडर नोटिस में रहेगा, दूसरा नहीं तो इस पीडीएफ फ़ाइल में रहेगा। ऑलरेडी हम लोगों ने कल के लेक्चर में वही देखा कि कोई भी टेंडर को पढ़ के कैसे दिखाएँगे, डॉक्यूमेंट्स के जितने भी फॉर्मेट थे सभी फॉर्मेट आपको दिखाया। उसका एक्सेल फ़ाइल वगैरह शायद आप लोगों को नोट्स में भेजा होगा, नहीं तो आज आप लोगों को लेक्चर होने के बाद उसका लिंक आ जाएगा। सेम ये डॉक्यूमेंट्स भी इसका मुझे नहीं लग रहा कि वो टेंडर एकदम बिल्कुल सेम है, तो डॉक्यूमेंट्स भी इसका सेम ही रहेगा जैसे कि हम लोगों ने कल के लेक्चर में बताया था यह पढ़ के। तो वही सब डॉक्यूमेंट्स आपको देना है, पैन कार्ड, इनकम टैक्स का, income tax, ITR, PAN card, affidavit एक आपको देना है, है ना। वही डॉक्यूमेंट्स है, बाकी कुछ अलग इसमें डॉक्यूमेंट्स नहीं है। तो आपको ये पढ़ना पड़ेगा एकदम थोड़ा प्रॉपर और उसके हिसाब से डॉक्यूमेंट्स निकालोगे। एक बार डॉक्यूमेंट्स बन गया तो आप डॉक्यूमेंट्स का पूरा अभी अपने को बनाना कितना फॉर्मेट में है, अभी अपने को बनाना है फ़ाइल कितना, टेंडर फ़ीस, ये तो आपका जो ईएमडी भरोगे डीडी के रूप में उसका रिसिप्ट देना पड़ेगा, और जो भी टेक्निकल का डॉक्यूमेंट्स है उसका एक फ़ाइल का कंबाइंड पीडीएफ बनाना पड़ेगा। तो हमारे पास जो फ़ाइल है, मान लीजिए जितने भी टेंडर के डॉक्यूमेंट्स है हमने उसका एक डॉक्यूमेंट्स बना के रखा है एज एग्जाम्पल। ये सब डॉक्यूमेंट्स मुझे टेंडर में लगेगा, तो मैं सबका एक पीडीएफ का कंबाइन बना ले रहा हूँ। सो, मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है, इससे इजीली कंबाइन हो जाता है। स्टैंडर्ड क्वालिटी हो गया। हम इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। यदि मुझे लग रहा है कि टर्नओवर या ऊपर चाहिए तो इसको आप कर देंगे, तो टर्नओवर हमारा टॉप में चला जाएगा। एक फ़र्स्ट पेज पे मेरा टर्नओवर का पीडीएफ हो जाएगा ऐसा। तो हम इसको इस हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं। सबका कंबाइन करके पीडीएफ डाल दो, डेस्कटॉप।
रिद्धि पुरोहित, हाँ बोलिए मैडम।
सर इसमें वो जो डीडी का अमाउंट दिया था टेन थाउजेंड ओके एक खाली क्वेश्चन है क्लियरिंग के लिए।
हम्म हम्म हम्म, हाँ नहीं ठीक है।
जो आपने पहले अ, वो जो बिलो का बोला था ना डीडी टेंडर अमाउंट, तो फिर वो इधर मेंशन होता है कि वो वर्क उसमें मेंशन होता है?
हाँ हम्म, वो फिर आपको वो,
अभी देखो आप वो टेंडर, आप वो टेंडर एक बार खोलेंगे तो उसमें टर्म वो नोटिस दिया है टेन थाउजेंड, करेक्ट?
हाँ
और उसमें ईएमडी अमाउंट टू परसेंट दिया है, देखिए ईएमडी टू परसेंट दिया है।
हाँ मैडम, ये दस हजार और ये दो लाख, ये आपका यहाँ अपलोड होगा।
करेक्ट करेक्ट, नहीं वो हम समझा, पर फिर ये जो बिलो वन टू टेन जो हम बात किया ये थे वो।
हम्म, हाँ ये डिपेंड मैडम, ये डिपेंड अपॉन टेंडर। ये यदि टेंडर में यहाँ पे अपलोड करना पड़ता तो बीओक्यू के नीचे एक जगह होता
हम्म। ओके।
पीएसडी।
ओके।
इस टेंडर में ऐसा कोई जगह नहीं है, वो हमेशा फाइनेंस में अपलोड होगा, टेक्निकल में अपलोड नहीं होगा। टेक्निकल में हो गया वो तो क्या होगा, टेक्निकल खुलने के बाद ही सबको रेट पता चल जाएगा ना,
फाइनेंस। हम्म हम्म।
इसलिए वो फाइल कभी भी टेक्निकल में अपलोड नहीं होता, वो कभी भी फाइनेंस में अपलोड होता है।
ओके।
यहाँ पे जगह नहीं है फाइनेंस में, फाइनेंस में एक ही बोला है ना, तो इस टेंडर को बिलो डीडी आपको देना नहीं है।
करेक्ट। ओके, तो फिर वो मेंशन होता है अलग से, अगर देना होता है तो वो अलग से मेंशन, वो इधर ये ईएमडी।
हाँ अलग से, जैसे यहाँ पे दो फाइल मेंशन है, हाँ जैसे यहाँ पे दो फाइल मेंशन है, ऐसे यहाँ एक फाइल है, इसके नीचे एक बिलो डीडी लिखा रहेगा या फिर पीएसडी लिखा रहेगा।
ओके। ओके ठीक है, थैंक यू.
तो मैंने सब
ईएमडी तो देना है ना सर?
एमडी देना पड़ेगा ना, तो मैंने यहाँ पे पीएसडी, एक मिनट पहले मेरा कंप्लीट होने दो।
और इसमें कुछ छूट है क्या ईएमडी के लिए?
तो मैंने यहाँ पे सबका एक कंबाइंड फाइल बना दिया, ये मेरा कंबाइंड फाइल टेक्निकल का हो गया, जो भी डॉक्यूमेंट थे मैंने उसका एक पीएसडी बना दिया, ठीक है। अब मेरे पास एक डीडी बनाना पड़ेगा, तो मैं कोई भी पीडीएफ फाइल ले लेता हूँ क्योंकि वो डीडी मुझे बनाना पड़ेगा। तो मैं इसका समझ लो कि मैंने डीडी बना दिया है, ये हो गया डीडी का, तो मैं इसका नाम डाल देता हूँ डीडी। तो मेरे पास दोनों फाइल रेडी हो गया, एक डीडी का एक टेक्निकल का। ये दो फाइल पीडीएफ में चाहिए, दो फाइल मैंने बना दिया। पर ये फाइल का साइज देखो कितना है, इकतीस एमबी। इतना बड़ा साइज नहीं चाहिए मुझे, इसको छोटा बनाना पड़ेगा बीस एमबी के अंदर। तो हम इसको छोटा कैसे बनाएंगे, इसीलिए पहला मैं डॉक्यूमेंट ही रेडी कर रहा हूँ। इसको करेंगे कंट्रोल पी, प्रिंट मारेंगे, इसमें आता है प्रॉपर्टीज। अब इसमें मैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ पीडीएफ सेटिंग में। मीडियम इसको कर दो लो क्वालिटी में, और भी सेटिंग रहेगा कहीं पर छोटा करने के लिए।
इसमें इतना ही सेटिंग है क्या? रिजोल्यूशन, हाँ ये भी सबसे कम ही है, ठीक है। देखते हैं कितना छोटा हो जाता है इससे। कहाँ पे डाला था हम लोगों ने फाइल का साइज, डेस्कटॉप में मराठी बोल के इसके अंदर ये फोल्डर में डाल रहे थे। टेक्निकल, टेक्निकल अभी वन नाम दे देते हैं और सेव कर देते हैं। अब देखते हैं फाइल का साइज क्या हो गया। बन गया। अब देखते हैं साइज, देखो कितना हो गया, तीस इकतीस एमबी से सीधा पांच एमबी में आ गया, साइज घट गया। सेम है डॉक्यूमेंट्स, सिर्फ क्वालिटी मेरा रिड्यूस कर दिया हम लोगों ने, उसके वजह से साइज हमारा बराबर आ गया। थर्टी वन एमबी का था, कोई फाइल अपलोड नहीं होता था, इसलिए मैंने इसको रिड्यूस कर दिया। अब ये फाइल अपलोड हो जाएगा तो मेरा डॉक्यूमेंट्स रेडी हो गया। और फाइनेंस में क्या लगेगा, टेक्निकल में दो डीडी और टेक्निकल, जैसे कि टेंडर में बोला हुआ है यहाँ पे ये पीडीएफ, तो दो पीडीएफ बन गया। यदि आप एक्चुअल में टेंडर भरते तो डीडी लेके आते थे और फिर भरते थे, और बीओक्यू। अब बीओक्यू का फाइल मेरे पास ऑलरेडी है, तो हम बीओक्यू का फाइल को भर लेंगे जिस भी रेट में मुझे टेंडर भरना है। अब ये है बीओक्यू का, मैंने पहले एक्सट्रैक्ट किया है, अब मैं भर रहा हूँ। ओपन करेंगे बीओक्यू भरने के लिए, एनेबल एडिटिंग, उसके बाद एनेबल कंटेंट। अब ये लॉक बता रहा है, देखो ये लॉक बता रहा है, मतलब ये खुलेगा नहीं, ऐसा कुछ भी करो नहीं खुलेगा। तब आपको इसको ऐसा यदि रहा बीओक्यू तो कैसे खोलोगे, क्लोज करो इसको और इसके ऊपर राइट क्लिक करो, ये लॉक हो गया है। सो मोर ऑप्शंस, प्रॉपर्टीज, और इसमें देखो अनलॉक का एक बटन होगा, इसको अनलॉक कर दो, अप्लाई, ओके, बस अब खोलो, खुल जाएगा। एनेबल कंटेंट खुल गया। अब यहाँ पे नाम किसके नाम से भर रहे हैं, मैं भगत टेक्नो भर दिया, भगत टेक्नो। अब ये बिल आपका पूरा एस्टिमेट दिया हुआ है, मुझे कितने बिलो या अबव में भरना है, सॉरी, तो यहाँ पे सिलेक्ट, मुझे बिलो में भरना है, कितना परसेंट, थ्री परसेंट, तो थ्री परसेंट बिलो मतलब हम वन टोटल वन फोर्टी सेवन का टेंडर था, मैं वन फोर्टी थ्री में भर रहा हूँ, one crore forty three लाख में टेंडर को भर रहा हूँ, क्योंकि तीन परसेंट बिलो में जा रहा हूँ। तो सेव कंटिन्यू। आप इसको पॉइंट में भी डाल सकते हो, three point five two percent भी डाल सकते हो, ऐसा भी। तो one one crore forty two lakh में हम लोग ये टेंडर फिर भर रहे हैं। जितना भी डालना है इसको सिर्फ सेव कर दो, सेव करके कंटिन्यू। सेव एज नहीं करोगे, ओनली सेव करोगे। क्लोज एंड डोंट सेव. अभी अब ये फाइल सेव हो गया। आप चाहो तो एक बार चेक कर सकते हो कि मेरा प्रॉपर सेव हो गया क्या, हो चुका है। तो हम इसको क्लोज करेंगे। तो मेरा ये डॉक्यूमेंट्स रेडी हो गया। क्या क्या आपने को यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट चाहिए था, टेक्निकल के लिए दो और फाइनेंस में बीओक्यू। तो मैंने वैसा ही टेंड यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लिया, एक फाइनेंस का है ना, एक डीडी और एक टेक्निकल, तीन डॉक्यूमेंट्स हो गया। और एक चीज इसमें, जब भी जो फाइल अपलोड करोगे उस फाइल में कोई स्पेशल कैरेक्टर नहीं होना चाहिए। जैसे टेक्निकल, तो हम ऐसा भी डाल सकते थे टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स, ऐसा नहीं बनाने का कभी भी, आपको स्पेस नहीं देना है। टेक्निकल, इसलिए मैंने टेक्निकल बोल के एक फाइल है इसलिए टेक्निकल वन बोल के दे दिया, ठीक है। ऐसा नाम, कोई नाम में कोई स्पेशल या स्पेस वगैरह कुछ भी नहीं चलेगा, डॉट वगैरह ये नाम में नहीं होना चाहिए। यही था मेन। अब मैं टेंडर को इजीली भर सकता हूँ। देखो सर्च टेंडर को कैसे भरेंगे, है ना, हम लोग मेन आते हैं सर्च में। सबसे पहला आप टेंडर को सर्च कर दो। ये सर ने एक आईडी दिया था मुझे, जो टेंडर हम लोग पढ़ रहे थे, वे टेंडर को यहाँ से सर्च कर देंगे। कर दो सर्च, आ गया, ये आ गया फेवरेट में। इसको कहाँ डालो, फेवरेट में। ये सर्च आने के बाद ये फेवरेट बॉक्स है, इसमें टिक करेंगे और set open tender as a favourite पे क्लिक कर देंगे। अब ये टेंडर मेरा फेवरेट में ऐड हो गया। अब यदि आप ये टेंडर को सर्च करोगे तो नहीं मिलेगा। देखो नो ओपन टेंडर, कोई भी टेंडर अभी बोल रहा है नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने ये टेंडर को फेवरेट में डाल दिया है। तब ये टेंडर कहाँ मिलेगा? सर्च से माई टेंडर में। अब ये माई टेंडर में दिखना चालू हो गया। ये टेंडर यहां से आप डिलीट नहीं कर सकते, याद रखो। यहां से आप डिलीट करने का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। ये टेंडर जिस दिन एक्सपायरी होगा उसके बाद ऑटोमेटिकली यदि आपने ये टेंडर नहीं भरा तो यहां से निकल जाएगा, और यदि भर दिया तो भी यहां से निकल जाएगा। तो अब ये टेंडर माई टेंडर में आपका रहेगा जब तक ये टेंडर एक्सपायर नहीं होता। अब ये भरना है मुझे तो यहाँ पे है व्यू, सेम टेंडर का इंफॉर्मेशन आ गया। मैं यदि आपने डाउनलोड वगैरह नहीं किया है, बीओक्यू नहीं बनाया, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, पर यह सब काम हम लोगों ने पहले करके रखा है, इसलिए proceed to bid submission, I agree, next. ये डिटेल्स आ गया मेरा जो मैंने प्रोफाइल के टाइम पे भरा था, इसको नेक्स्ट। पूछ रहा है ईएमडी में एग्जाम्पशन लोगे, क्योंकि इस टेंडर में ईएमडी एग्जाम्पशन यस है शायद। देखो ईएमडी एग्जाम्पशन यस रहा तो ही आपको ये ऑप्शन आएगा, यदि ईएमडी एग्जाम्पशन इसमें नो रहता तो आपको ये ऑप्शंस नहीं आता, डायरेक्ट इसके बाद वाला पेज में चला जाता। तो यदि आप एग्जाम्पशन लेना चाहते हो, हाँ मैं लेना चाहता हूँ, मेरे पास उद्यम है या जो भी आपके पास एग्जाम्पशन के लिए डॉक्यूमेंट्स है, आप लेना चाहते हो तो ऐसे ले सकते हो। यस, परसेंटेज या फिक्स, परसेंटेज में रन कितना यहाँ पे अभी डालने के लिए मुझे देगा हंड्रेड, थोड़ा टाइम लेगा। हाँ युवराज सर बोलिए।
सर एनआईटी में मेंशन रहेगा क्या या किस किस पेपर के बिहाफ पे एग्जाम्पशन मिल रहा है और कितना परसेंट?
नहीं नहीं नहीं, नहीं रहता है, वो रूल है उनका जीआर है ना, गवर्नमेंट का जीआर है, उद्यम वाले को मिलता है ना
तो कैसे मालूम चलेगा? कितना?
पूरा
हंड्रेड परसेंट सिविल वर्क में भी?
पूरा हंड्रेड परसेंट। हाँ।
और दूसरा?
दूसरा अनएम्प्लॉयमेंट इंजीनियर, महिला बचत गट, स्टार्टअप इंडिया।
उसको भी पूरा।
हाँ
Thank you sir.
MD zero हो गया। ठीक है, अब मैं यहाँ पे एग्जाम्पशन लेना चाहता हूँ। यहाँ पे हमने रखा है डेस्कटॉप में, और ये फाइल है मेरा, फाइल का नाम यहाँ पे हमको मिलेगा वर्क बोल के उद्यम का certificate upload, scan and sign, DSC का credential login, file sign successful, इसको करो नेक्स्ट। हो गया। देखो एग्जाम्पशन, हमें टेंडर का ईएमडी कितना भरना था, इतना मैंने एग्जाम ले लिया। अभी कितना भरना है मुझे, जीरो। अब मुझे ईएमडी नहीं भरना है, मुझे कितना भरना पड़ेगा, खाली टेंडर फीस भरना पड़ेगा, ये मुझे भरना पड़ेगा। तो ये कैसे भरेंगे, इसमें ऑनलाइन ऑप्शन नहीं है, ऑफलाइन है, तो मैं यहाँ से ऑफलाइन से भरूंगा। देखो ऑफलाइन से कैसे भरते हैं, कंफर्म टू पे, ओके, डीडी के रूप में, या फिर जैसे आपका एफडी है, बीजी है, है ना, तो मैं डीडी के रूप में भरूँ। अमाउंट कितना है, दस हजार, ये दस हजार डाल दो, डीडी नंबर, ये मेरा DD number, issuer details HDFC bank, date कब इशू हुआ, एक अप्रैल को इशू हुआ, और एक्सपायरी इसका कब है, मान लो ये तीन महीने का है, अप्रैल मई जून, ये सब डीडी में लिखा रहेगा। इसको कर देता हूँ सेव, हो गया, यहाँ पे डीडी आ गया। इसको कर दो नेक्स्ट, तो डीडी आपका ऑफलाइन मेथड से आ गया। देखो तो आपने दस हजार पे कर दिया। डीडी का कॉपी यहाँ पे अपलोड करोगे फाइल में, यहाँ पे सिर्फ डीडी का डिटेल्स डालना है। हाँ युवराज सर बोलिए।
इसमें भी कोई एग्जाम्पशन होता है क्या सर?
नहीं नहीं नहीं, इसमें नहीं आता।
और सर ये ब्लैक रिबन आ गया इस डिस्प्ले पे।
हो गया। तो हम लोगों ने एक तो एग्जाम्पशन ले लिया और दूसरा का मैंने पे कर दिया। अब यहाँ पे इंक्रिप्शन एंड अपलोड, इसका काम हो गया। अब करेंगे इंक्रिप्ट एंड अपलोड। पहला टेक्निकल, टेक्निकल में कितने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का जगह मिलेगा? तो टेक्निकल में मुझे दो पीडीएफ अपलोड करने का जगह मिलेगा क्योंकि टेंडर में ऑलरेडी लिखा हुआ है। हाँ जीतू सर बोलिए।
सर ये आपने जो अब अभी बताया था टेंडर फी का एग्जेम्पशन ये हर टेंडर में ले सकते हैं क्या?
नहीं नहीं, डिपेंड टेंडर के नॉर्म्स के ऊपर। टेंडर में है तो मिलेगा, नहीं है तो नहीं मिलेगा।
ओके सर.
टेंडर में वो कंडीशन होना चाहिए तो ही वो विंडो खुलेगा, नहीं तो विंडो ही नहीं खुलेगा।
यस और नो का ऑप्शन ही नहीं आएगा सर.
चलो हाँ हाँ बराबर,
Okay sir.
ये हो गया टेक्निकल। तो टेक्निकल में मुझे दो लाइन आइटम मिलेगा, दो पीडीएफ फाइल अपलोड करने का जगह मिलेगा। देखो जावा रन कर रहा है, रन, थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है यहाँ पे। हो गया, देखो दो फाइल मिल गया अपलोड करने के लिए पीडीएफ में ही, है ना, सेम टेंडर फीस का और टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स का। हम लोगों ने इसलिए ऐसा दो डॉक्यूमेंट्स पहले से बना के रखा है ताकि टेंडर भरते वक्त मुझे ज़्यादा टाइम ना लगे, पहले ही सब कुछ रेडी करके रखा है। तो ये मेरा टेंडर फीस और ईएमडी का रिसिप्ट है। पहला डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए कमांड दिया हूं, वेट कीजिए, ये क्रॉस को ग्रीन टिक होने तक का थोड़ा टाइम लगता है, तब तक कहीं पर क्लिक मत करो। क्लिक किया तो नॉट रिस्पॉन्डिंग भेज देगा और आपका पूरा का पूरा काम बिगड़ जाएगा, तो आपको वेट करना है।
सर
हाँ बोलिए।
सर अ, कितने एमबी तक चाहिए सर अपलोड करने के लिए?
हाँ
अ, कितने एमबी तक फाइल चाहिए सर अपलोड करने के लिए?
बीस एम बी, बीस।
बीस एमबी।
हम्म।
ये हो गया अपलोड। अब दूसरा डॉक्यूमेंट्स टेक्निकल का, ये फ़ाइल तुरंत अपलोड हो जाएगा। पहला ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने में टाइम लगा। ये जैसे ही कमांड दिया वैसा ही अपलोड, देखो वर्क, अब ये हो गया टेक्निकल वन। अरे ये इसका नाम देखो बदला नहीं, टेक्निकल स्पेस डॉक्यूमेंट्स है। अब देखो इसको मैं अपलोड करता हूँ, ये अपलोड ही नहीं होगा। देखो select the should not contain special character बोल रहा है, फ़ाइल अपलोड नहीं हो रहा है। और दूसरा और एक जो टेक्निकल का है जो मेरा साइज़ में बड़ा है वो भी अपलोड नहीं होगा। देखो ये वाला है ना टेक्निकल का, सेम फ़ाइल है, ये टेक्निकल बोल के अपलोड लिया, साइन इन अपलोड। देखते हैं अपलोड ले लिया तो अच्छी बात है। ऐसे बीस एमबी से ऊपर नहीं होता है अपलोड। इकतीस एमबी का फ़ाइल ले लिया अपलोड, देखते हैं आगे कुछ एरर नहीं दिया तो। एक्चुअली यहीं पर एरर देता है तुरंत, अपलोड ही नहीं देता, स्पेस एरर बोल के देता है एक। अब ये साइट का शायद लिमिट बढ़ाया है तो बाकी जितने भी महा टेंडर्स वगैरह साइड है वहाँ बीस एमबी से ऊपर नहीं देता अपलोड करने। देखो अब ये बैकग्राउंड में ये पूरा वेरिफिकेशन कर रहा है, हो गया, हो गया। यहाँ पे इकतीस एमबी तक का भी फाइल अपलोड हो गया, तो ले लिया, ये हो गया टिक। अब आते हैं फाइनेंस। फाइनेंस में कितना फाइल अपलोड करने का जगह मिलेगा? सिर्फ एक बीओक्यू वाला, वो भी भरा हुआ, हमने भर के रखा है। बीओक्यू का खुल गया, फाइल अपलोड करो। यदि आपने इसको भरा नहीं है प्रॉपर तो ये अपलोड नहीं होगा। ये कहाँ पे है मेरे पास? डेस्कटॉप में, सॉरी डेस्कटॉप वर्क बोल के फोल्डर, और ये बीओक्यू ओपन करो, ये फाइल भी तुरंत अपलोड होगा। Sign in upload, sign successfully. हमने टेक्निकल का भी भर दिया, फाइनेंस भर दिया। करते हैं नेक्स्ट। देखो ये मैंने दस हजार रुपया डीडी के रूप में भरा, ईएमडी में एग्जम्पशन लिया, और ये टेक्निकल का डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया दोनों, और ये फाइनेंस का। अब सबमिट और फ्रीज बिड हो गया। देखो ये आपको रिसिप्ट आ गया कि टेंडर आपका सक्सेसफुली सबमिट हो गया। ये पूरा प्रोसेस है टेंडर भरने का। यदि आपको टेंडर का एक्नॉलेजमेंट चाहिए, जो बाहर आप टेंडर भरने जाते हो, तो आपको इसका ही प्रिंट आउट निकाल के दे देता है कि टेंडर आपका भरने का हो गया।
समझ में आया टेंडर भरने का? ये एग्जैक्ट एक्चुअली हम लोगों ने पूरा टेंडर भर के आपको प्रॉपर बता दिया। अब मैंने इसको तो भर तो दिया, पर मेरा डॉक्यूमेंट्स भी गलत है, सब कुछ गलत है, रेट भी हमें मिल भी गया काम तो हम तो करने वाले नहीं, तो ये गलत हो गया ना। तो मैं, मैं मान लो मैंने ऐसा टेंडर भर दिया, तो मैं इस टेंडर को विड्रॉल भी कर सकता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ विड्रॉल करने का तरीका। देखो टेंडर तो भर दिया, विड्रॉल कैसे करोगे? कभी आपने टेंडर भर दिया या टेंडर के रेट बदलना है, अब मुझे रेट अलग चाहिए, अब ये रेट नहीं भरना है, मुझे टेंडर के रेट बदलने हैं, तो क्या करना है? देखो, या डॉक्यूमेंट्स कुछ गलत हो गया है, कुछ डॉक्यूमेंट्स बदलना है, तो भी हम बदल सकते हैं। अब मुझे रेट लग रहा है बिलो में नहीं एबव में भरना है, तो मैं यहाँ पे बीओक्यू को खोलूंगा, रेट को एबव करेंगे, पाँच परसेंट अभी एबव में भरना है, यस कर दो, इसको सेव कर दो, ओके। अब मेरा रेट बदल जाएगा। हम ये भी कर सकते हैं, कब तक? टेंडर के लास्ट डेट से पहले। अब ये टेंडर आपको माई टेंडर में देखो नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि आपने इसको फिल कर दिया, कंप्लीट कर दिया। तो आप ये रेट या विड्रॉल कहाँ से कर पाओगे? कहाँ से कर पाओगे? तो आपको मिलेगा माई एक्टिव बिड में। कहाँ मिलेगा ये टेंडर? माई एक्टिव बिड में। देखो यहाँ पे आ गया, यहाँ से मैं बदल सकता हूँ। इसको बोलते हैं रीसबमिट या विड्रॉल। रीसबमिट मतलब फिर से हम टेंडर को भर सकते हैं, या विड्रॉल। तो हमको यदि ये टेंडर से पूरा पूरा बाहर होना है, अब ये टेंडर मुझे भरना ही नहीं, तो हम लोग विड्रॉल कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। रीसबमिट करना है तो रीसबमिट पे क्लिक कर दो, है ना। टेंडर फीस को रीसबमिट करना है तो ईएमडी को रीसबमिट करना है, आपने गलती से एग्जाम्पशन लिया था, अभी भरना चाहिए तो यहाँ से भर सकते हो फिर से ईएमडी, या फिर आप टेंडर टेंडर को ही फाइनेंस को आपको लग रहा है कि मुझे फिर से रिपीट टेंडर भरना है, यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट्स को रीसबमिट करो। कौन सा, टेक्निकल या फाइनेंस? मुझे फाइनेंस में बदलना है तो फाइनेंस में देखो रेट का सीट फिर से आ जाएगा। पहले हम लोगों ने बिलो में भरा था, अब हम लोग अबव में भर रहे हैं। Browse, desktop, okay, work and ये भी पहला डॉक्यूमेंट्स फिर से आ गया, इसलिए अपलोड होने के लिए टाइम लगेगा। वेट हो गया, साइन एंड अपलोड, लॉगिन।
हो गया submit, submit and freeze bid. मेरा भी रेट बदल चुका। Back to my active bids. देखो माई एक्टिव बिड में देखेंगे तो टाइमिंग देखो बदल चुका। 26 अप्रैल 7:41 का टाइमिंग हो गया, पहले का टाइमिंग अलग था। हम इसको कब तक रेट या डॉक्यूमेंट्स बदल सकते हैं? 11 मई तक, मई को 3 बजे तक बदल सकते हैं। पर मुझे लग रहा है टेंडर मैंने गलती से पार्टिसिपेट कर लिया, मुझे इस टेंडर में पार्टिसिपेट करना ही नहीं है, तो हम इस टेंडर को विड्रॉल भी कर सकते हैं। यहाँ से है, फिर से जाओ रीसबमिट या विड्रॉल, यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉल। पर याद रखो यदि आपने एक बार टेंडर को विड्रॉल कर लिया तो दोबारा फिर से यही वाला टेंडर और कभी नहीं भर पाओगे, यही ये वाला टेंडर जो आपने अभी भर रहे हैं। तो मैं यहाँ से विड्रॉल कर सकता हूँ। विड्रॉल क्या है रीजन है, बाय मिस्टेक हमने भर दिया था, सॉरी। और एक लेटर आपको देना पड़ेगा इसके लिए, और लेटर अटैच कर दो कोई भी, है ना, प्रॉपर डाल के जो आप क्यों विड्रॉल करना चाहते हो। यहाँ scan and sign, log in successfully and submit. देखो, if you withdrawal the bid you can't submit again for this particular tender. हम यही टेंडर को फिर से विड्रॉल भर नहीं सकते। तो देखो यहाँ से ये टेंडर आपका माई टेंडर से भी गया, माई एक्टिव बिड से भी चला गया, क्योंकि मैंने इसको विड्रॉल कर लिया। तो ये टेंडर कहाँ चला गया? माई विड्रॉल बिड्स में, देखो यहाँ चला गया। फिर से हम ये टेंडर और कभी नहीं भर पाएँगे। ये प्रोसेस है पूरा सर्च से लेके माई एक्टिव बिड तक। आगे का प्रोसेस और बताएँगे, तब तक मैं और एक टेंडर आपको भर के दिखाता हूँ जिसमें अमाउंट है। ये तो ईएमडी वाला कैसा था, एग्जम्पशन लिया और ऑफलाइन भरा। अब ऑनलाइन पेमेंट के साथ एक टेंडर भर के दिखाता हूँ।